Few Minutes Movies के दोस्तों, आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं the invisible man 2020 को। आज की स्टोरी स्पॉइलर से भरी हुई है और आपको देखने में यकीनन बहुत मजा आएगा। ये कहानी सेसिलिया नाम की एक लड़की की है जिसके साथ अजीबो गरीब हादसात पेश आने लगते हैं। उसे कोई नज़र तो नहीं आता पर उसे मुख्तलिफ तरीकों से तंग करता है, यहाँ तक कि वो जहनी मरीज बन जाती है। और फिर उसके साथ ऐसा क्या हादसा पेश आता है जो उसे पागल खाने भेज देता है। तो चलिए एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट करते हैं। कहानी शुरू होती है और हमें सुनसान से इलाके में एक घर दिखाया जाता है जिसमें सेसिलिया नाम की एक लड़की अपने बॉयफ्रेंड एड्रियन के साथ रहती है। सुबह के चार बजे हैं और सेसिलिया अभी तक जाग रही है। उसको नींद नहीं आ रही थी, इसलिए वो बेड से उठती है ताकि एड्रियन को पता न चले। वो बेड के नीचे से गोलियां निकालती है जो कि नींद की गोलियां होती हैं। वो ये गोलियां खुद नहीं लेती, बल्कि आज उसने ये गोलियां सोने से पहले एड्रियन को दे दी थीं, क्योंकि उसका प्लान घर से भागने का था। उसके चेहरे पर डर साफ साफ दिखाई दे रहा था। ये समझना जरूरी नहीं है कि एड्रियन बुरा आदमी था और उसके साथ बुरा सलूक करता था। वो घर से भागने पर मजबूर हो गई थी। आज वो उस घर से निकलना चाहती थी। एड्रियन के बारे में हम धीरे धीरे जान जाएंगे। सेसिलिया एक बैग पैक करती है और हमें एक घर दिखाया जाता है जिससे पता चलता है कि एड्रियन एक बहुत ही अमीर आदमी था। वो साइंसदान है और हाल ही में वो एक बहुत बड़े प्रोजेक्ट पर काम कर रहा था। वो किसी तरह घर से निकलने पर कामयाब हो जाती है और जैसे ही वो दीवार से गुजरने लगती है तो तभी अलार्म बज जाता है और एड्रियन भी जाग जाता है। उसने पहले ही अपनी बहन को खबर दे दी थी और वो उसे लेने के लिए वक्त पर पहुंच जाती है, लेकिन सेसिलिया ने उसे पूरी बात नहीं बताई थी। इतने में एड्रियन भी वहां पहुंच जाता है और वो उसे कार का शीशा खोलने को कहता है, लेकिन वो इससे बहुत ही ज्यादा डरती है। उसके बाद एड्रियन कार का शीशा हाथ से तोड़ने लगता है। इस बात से सेसिलिया की बहन एमिली भी बहुत डर जाती है और जल्दी से कार को उधर से भगा कर ले जाती है। गलती से भागते वक्त उसके हाथों से वो ड्रग्स नीचे गिर जाती है और एड्रियन उसे उठा लेता है। ये मंजर यहीं पर कट हो जाता है। उसके बाद हमें दो हफ्ते के बाद का मंजर दिखाया जाता है जिसमें सेसिलिया अपने एक डिटेक्टिव दोस्त के घर रह रही होती है। वो अब तक एड्रियन से इस कदर डरती थी कि वो घर से बाहर कदम नहीं रखती थी। उसे लगता था कि वो इस पर नजर रखे हुए है। जैसे ही वो घर से बाहर निकलेगी तो वो उस पर हमला कर देगा। उसका डिटेक्टिव दोस्त जेम्स था जिसके साथ वो रह रही थी। उसकी एक बेटी भी थी। एक दिन उससे मिलने उसकी बहन एमिली आती है और वो उसे भी डांटने लगती है कि मैंने तुम्हें कहा था कि तुम यहाँ पर मत आना, वो तुम्हारा पीछा करते हुए यहाँ तक भी पहुंच जाएगा। और वो उससे कहती है कि मैं तुम्हें ये बताने आई थी कि एड्रियन ने खुदकुशी कर ली है, अब वो इस दुनिया में नहीं रहा, तुमको भी अब उसे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसे इस बात पर बहुत हैरत होती है। इसे इस बात का यकीन भी नहीं आ रहा था। वो उससे कहती है कि सब कुछ तो था उसके पास, बस उसे सब चीज़ों पर कंट्रोल रखने की आदत थी और वो मुझे भी अपने कंट्रोल में रखना चाहता था। वो कहती है कि वो चाहता था कि मैं उसके बच्चे की माँ बनूं।
इसीलिए मैं पिल्स खाती थी ताकि मैं प्रेग्नेंट ना हूँ। लेकिन एक दिन उसे पता तो चलना ही था, इसलिए मैं अब उधर रहना नहीं चाहती थी। मैं वहां से भाग गई। अब आहिस्ता आहिस्ता सेसिलिया का एड्रियन से डर उसके दिल से ख़त्म हो रहा था। अब वो धीरे धीरे बाहर भी निकलने लगी थी। कुछ दिन बाद उसके पास एड्रियन के भाई का ख़त आता है। वो हैरान थी कि टॉम को कैसे पता चला जेम्स के घर का एड्रेस, लेकिन फिर भी वो उससे मिलने जाती है, क्योंकि वो एड्रियन का सिर्फ भाई नहीं बल्कि उसका वकील भी होता है। और वो सेसिलिया को बताता है कि उसने उसके नाम की वसीयत में पचास लाख डॉलर लिख दिए हैं। उसे हर महीने एक लाख डॉलर मिलेंगे, क्योंकि एड्रियन बहुत ही ज़्यादा कामयाब साइंसदान और बिजनेसमैन था। इतना पैसा होने के बावजूद भी वो इसे अपने कंट्रोल में नहीं रख सका, लेकिन इतनी दौलत से वो सब चीज़ों को कंट्रोल में रख सकता था। वो बोलता था कि दौलत से आप किसी भी चीज़ को ख़रीद सकते हैं, यहाँ तक कि किसी इंसान को भी। और आखिर में वो बताता है कि एड्रियन ने अपनी सारी प्रॉपर्टी बीवी के नाम कर दी है। और आखिर में वो उन सब पेपर्स पर सेसिलिया के साइन भी ले लेता है। सेसिलिया जेम्स के घर में रहती थी, तो इतनी ज़्यादा दौलत आने के बाद वो जेम्स की बेटी सिडनी को दस हज़ार डॉलर देने का वादा करती है, क्योंकि उसका सपना एक महंगे कॉलेज में पढ़ने का था। रात को उसी दिन सेसिलिया को महसूस होता है कि जैसे कोई उसके पीछे था, और सुबह को नाश्ता बनाते हुए भी अचानक आग भड़क जाती है। रात को भी उसे महसूस होता था जैसे कोई मुसलसल उसको देख रहा हो, कोई उस पर नजर रखे हुए हो, और रात को भी सोते वक्त कोई उसके ऊपर से चादर खींच लेता है और साथ ही नाजरीन को भी कुछ लाइट चमकती हुई दिखाई देती है। ऐसा लगता है कि एड्रियन का भूत उसे डरा रहा हो। उसकी आंख खुल जाती है और जब वो देखती है तो उसकी चादर बेड के नीचे गिरी होती है। जब वो उठती है और उसे उठाकर अपने बिस्तर की तरफ आ रही होती है तो कोई चादर पर खड़ा हो जाता है। उसे चादर पर किसी के पांव भी दिखाई देते हैं, जैसे किसी के पांव की परछाई हो, और वो कदम धीरे धीरे से उसकी तरफ बढ़ने लगते हैं। वो डर जाती है और चीखने चिल्लाने लगती है। तभी जेम्स और सिडनी भी आ जाते हैं और जेम्स उसके कमरे में आता है। वो बार बार कह रही थी कि यहाँ कोई है, कोई उस कमरे में था, लेकिन जेम्स को इस बात का यकीन नहीं आता। जेम्स उसे आराम करने को कहता है, यहाँ तक कि सेसिलिया खुद को भी तसल्ली दे रही थी कि ये कुछ भी नहीं बल्कि उसके माजी का खौफ है। उस दिन वो इंटरव्यू देने जाती है और जब वो इंटरव्यू दे रही होती है तो उसके बैग से सारे डॉक्यूमेंट्स गायब होते हैं, जो उसे अच्छे से याद था कि उसने पेपर्स अपने बैग में रखे थे, कि तभी उसकी तबीयत बिगड़ जाती है और वो वहीं पर बेहोश हो जाती है। जब उसे होश आता है तो वो देखती है कि वो हॉस्पिटल में है। डॉक्टर उसे बता रहे थे कि उसकी बेहोशी की वजह एक किस्म का ड्रग है। वो डॉक्टर्स फोन पर उसे ये सब बता रहे थे। तभी जब वो वॉशरूम जाती है और वो वहीं पर उस ड्रग को देख लेती है जो कि नींद की गोलियां थीं जो उसने एड्रियन को दी थीं। ये देखकर उसके पैरों के नीचे से जमीन निकल जाती है और वो समझ जाती है कि एड्रियन जिंदा है, वो मरने का नाटक कर रहा है, वो गायब होकर उसे परेशान कर रहा है।
अगले दिन सेसिलिया जेम्स को लेकर एड्रियन के भाई टॉम के पास जाती है और उसे सब बता देती है और उसे कहती है कि देखो, इसमें कोई शक नहीं कि एड्रियन बहुत बड़ा माहिर साइंसदान था। उसने ज़रूर कोई ना कोई ऐसी खोज निकाली है जिससे वो गायब हो गया है और अब वो उसे परेशान कर रहा है। टॉम और जेम्स को उसकी बात का बिल्कुल भी यकीन नहीं आता और टॉम उसे कहता है कि देखो, वो मेरा भाई था, पर वो सिर्फ तुम्हारे साथ ही बुरा सलूक नहीं करता था, बल्कि उसने मेरा भी जीना हराम कर दिया था। अब उसके मरने से मुझे बहुत सुकून मिला है। वो सेसिलिया को बताता है और उसे समझाने की कोशिश करता है कि वो शैतान अब मर चुका है, वो उसको अब दोबारा जिंदा करने की कोशिश मत करे। फिर सेसिलिया अपनी बहन एमिली से मिलने जाती है, लेकिन वो उससे मिलने से इनकार कर देती है और कहती है कि मैं तुमसे नाराज़ हूँ, तुमने ईमेल में मुझे जो बातें कही थी मैं वो बातें सारी ज़िंदगी नहीं भूल सकती। और सेसिलिया का दिल इस बात पर बहुत दुखता है। वो उसे समझाने की बहुत कोशिश करती है कि मैंने तुम्हें कोई भी ईमेल नहीं की, लेकिन एमिली को इसकी बात पर यकीन नहीं आता। सेसिलिया उसे बताने की कोशिश करती है कि ये सब उसी एड्रियन ने किया है। एमिली उससे कहती है कि एड्रियन के बारे में ये तुम्हारा घटिया बहाना है, वो मर चुका है। इसके साथ ही वो दरवाज़ा बंद कर देती है और सेसिलिया घर वापस आ जाती है। और जब वो घर आकर अपने कंप्यूटर में देखती है तो किसी ने उसके कंप्यूटर से वाकई ही ईमेल भेजा होता है। वो अपने माजी में फंस गई थी। वो बहुत रोती है और फर्श पर लेटी होती है। तभी सिडनी आती है और उससे उसका हाल पूछती है। तभी एड्रियन जो कि गायब था वो सिडनी को जोरदार थप्पड़ मार देता है और सिडनी इस सब का इल्ज़ाम सेसिलिया पर लगाती है। जब जेम्स वहां आता है, वो सब देखता है तो सेसिलिया पर बहुत गुस्सा होता है और इसे कहता है कि तुम्हें इधर से चले जाना चाहिए, तुम्हारी दिमागी हालत दिन ब दिन खराब होती जा रही है। सेसिलिया को पता चल चुका था कि एड्रियन जिंदा है, वो इसे तंग कर रहा है, तो वो कमरे में हर जगह कॉफ़ी नीचे गिरा देती है ताकि वो अगर उसके पास आए तो उसके कदमों के निशान उसे नजर आए। वो इसे बहुत ज़्यादा गुस्सा दिलाने वाली बातें भी करती है ताकि वो भड़क जाए या फिर कोई जवाब दे, लेकिन वो कोई भी जवाब नहीं देता। फिर सेसिलिया उस एड्रियन के नंबर पर कॉल करती है तो उसे फ़ोन बेल की आवाज़ आने लगती है। वो ऊपर जाती है तो उसे एड्रियन का फ़ोन मिलता है जिसमें उसके सोने की तस्वीरें थीं। जिस दिन उसके ऊपर से किसी ने चादर हटा दी थी, तभी सेसिलिया को किसी अनजान नंबर से मैसेज भी आता है जिसमें लिखा था सरप्राइज। वो समझ गई थी कि कोई तो इसके करीब है ही। वो जल्दी से पेंट का डिब्बा उठाकर दरवाजे पर डाल देती है जिससे किसी इंसान का अक्स बन जाता है। तभी वो इंसान भाग जाता है। इस तरह जब उसका पीछा करते हुए वो उसके पीछे जाती है तो वो देखती है कि उस इंसान ने किचन में जाकर अपने जिस्म पर लगा हुआ सारा पेंट धो दिया है, जिससे वो इंसान फिर से गायब हो गया था। वो अब उस पर हमला कर देता है, मगर वो किसी तरह अपनी जान उससे बचाकर घर से बाहर भाग जाती है। वो एक टैक्सी से लिफ्ट लेकर एड्रियन के घर में पहुंच जाती है। एड्रियन का घर हाई सिक्योरिटी से लॉक था, मगर उसके फिंगरप्रिंट से वो दरवाजे खुल जाते थे। तलाशी लेने पर उसे उस घर की एक लैब में एक सूट मिलता है जो कि गायब था, लेकिन उसे लॉक करने पर वो नजर आने लगा था। वो जल्दी से उस सूट को घर में से किसी जगह छुपा लेती है। तब तक वो गायबशुदा आदमी भी घर में आ जाता है। वो सेसिलिया पर हमला करता है, लेकिन दरमियान में उसका कुत्ता आ जाता है, जिससे उसको घर से भागने का मौका मिल जाता है। वो भागकर कॉल करके अपनी बहन को एक रेस्टोरेंट में बुलाती है ताकि वो इसे समझा सके कि एड्रियन ये सब कर रहा है, वो जिंदा है लेकिन वो गायब है, तो कोई भी उसकी बात पर यकीन नहीं करता। एमिली रेस्टोरेंट में आ जाती है। सेसिलिया उसे समझाने लगती है कि एड्रियन जिंदा है। वो ईमेल भी एड्रियन ने उसे भेजा था। इससे पहले कि वो उसे कुछ बताती कि तब यह गायबशुदा इंसान जो कि एड्रियन हो सकता है, वो एमिली का गला काट देता है और जल्दी से उसे चाकू को सेसिलिया के हाथों में पकड़ा देता है, जिससे सबको यही लगता है कि उसने अपनी सिस्टर का कत्ल किया है। सबको इस बात पर यकीन आ जाता है कि उसकी दिमागी हालत ठीक नहीं है, इसीलिए उसे ज़बरदस्ती एक मेंटल हॉस्पिटल यानी पागल खाने में भेज दिया जाता है। वो अस्पताल में भी मुसलसल यही कह रही थी कि एड्रियन जिंदा है, एड्रियन जिंदा है और उसने ही ये सब किया है, लेकिन वो गायब था, इसलिए किसी को नजर नहीं आता। अब जरा आप सोचें कि कोई कैसे इस बात पर यकीन कर सकता है कि वो आदमी जो मर चुका है वो ये सब कैसे कर सकता है, और अगर वो जिंदा भी है तो किसी को नजर क्यों नहीं आता। जब सेसिलिया को इंजेक्शन लगाकर बेहोश किया जा रहा था तो कोई उसके कान के पास आकर बोलता है कि सरप्राइज, जिससे वो समझ जाती है कि एड्रियन अभी भी उसके साथ है और ये सब तमाशा देख रहा है। उसके बाद सेसिलिया का डिटेक्टिव दोस्त जेम्स उससे मिलने आता है और कहता है कि मुझे तुम्हें इस हालत में अकेला नहीं छोड़ना चाहिए था, क्योंकि उसे अभी भी यही लगता है कि सेसिलिया ने अपनी दिमागी हालत ख़राब होने की वजह से अपनी बहन को मार दिया। लेकिन वो उसे कहती है कि ये सब एड्रियन ने किया है और मैं ये सब साबित कर सकती हूँ, मेरे पास सबूत है कि अभी भी इस कमरे में एड्रियन मौजूद है, इसीलिए मैं आपके सामने कुछ नहीं कह सकती। जेम्स को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। तभी सेसिलिया को पता चलता है कि वो प्रेग्नेंट है, हालांकि उसने तो गोलियां भी खाई थीं। तभी एड्रियन का भाई, जो उसका लॉयर भी होता है, वो उसके पास आता है और इसे बोलता है कि तुम अब एक कातिल हो। एड्रियन की वसीयत से जो तुम्हें पैसे मिले थे वो अब नहीं मिलेंगे। शर्त यही थी कि अगर तुमने कोई कत्ल किया तो तुम्हें वसीयत से खारिज कर दिया जाएगा, लेकिन अगर तुमने एड्रियन के बच्चे को जन्म दिया और इसके पास वापस चली गई तो तुम पर ये इल्ज़ाम हटा दिए जाएंगे, तुम्हारा वसीयत पर हक भी होगा और जायदाद में तुम्हारा हिस्सा भी होगा। वो ये भी बताता है कि एड्रियन हमेशा से जानता था कि तुम पिल्स खा रही हो, जिसके लिए उसने वो पिल्स बदल दी थी और इसीलिए तुम आज प्रेग्नेंट हो। अगर तुम एड्रियन के पास वापस चली जाओगी तो सब ठीक हो जाएगा। पर वो साफ इनकार कर देती है क्योंकि एड्रियन ने उसकी बहन को भी मार दिया था। अब तो वो कातिल बन चुका था। अब उसे टॉम से भी नफरत होने लगी थी क्योंकि आखिरकार वो भी अपने भाई की तरह एक दरिंदा ही निकला। वो भी सेसिलिया को तंग कर रहा था, पर दुनिया वालों को ये नजर नहीं आ रहा था। वो गुस्से में आकर सब फाइल्स नीचे गिरा देती है। जब टॉम उसे उठाने के लिए नीचे झुकता है तो उसके बैग से उसका पेन चुरा लेती है। वो अपना बैग उठाकर वहां से चला जाता है, ये कहकर कि वो तीन दिन बाद आएगा, शायद तुम अपना फैसला बदल दो। रात को सेसिलिया अपने हाथ उसी पेन से काट कर ये कहती है कि तुम मुझे कभी भी हासिल नहीं कर सकते और ना ही अपने बच्चे को। तभी एड्रियन उसका हाथ पकड़ लेता है। तभी सेसिलिया उसी पेन से उस पर हमला कर देती है, जिससे उसका इनविजिबल सूट भी जख्मी हो जाता है। वो थोड़ा थोड़ा दिखने लगता है। वो काले रंग का सूट था जिसमें एड्रियन हो सकता है। शोर सुनकर सिक्योरिटी गार्ड भी अंदर आ जाता है और उसे सेसिलिया के कमरे में काले रंग की इंसानी झलक भी दिखाई देती है। एड्रियन उस गार्ड पर भी भारी पड़ जाता है और उसे मार देता है। तभी सेसिलिया वहां से भागने लगती है। हॉस्पिटल के और भी गार्ड्स आ जाते हैं। एड्रियन या उस सूट में जो भी मौजूद था वो उन सब गार्ड्स को मारता नहीं है, बस जख्मी करने लगता है। हालांकि वो इन्हें मार भी सकता था क्योंकि वो किसी को नजर नहीं आ रहा था और सारा इल्जाम सीधा सेसिलिया पे चला जाता। शायद वो नहीं चाहता था कि सेसिलिया को सजा हो या फिर कुछ उसके अपने ही उसूल थे। वहां पर एक जबरदस्त फाइट चलती है। वो एक गार्ड की गन उठाकर एड्रियन का पीछा करती है और उसको ढूंढने लगती है, क्योंकि उसे अब पता चल चुका था कि डरने से अब कुछ हासिल नहीं होगा और उसे अब उसका सामना करना ही होगा। तो वो एड्रियन को ढूंढने लगती है ताकि वो उसको मार सके। गायबशुदा इंसान को ढूंढना कहाँ आसान होता है। वो तो उसे नहीं ढूंढ पाती, पर एड्रियन उसे ढूंढ लेता है। उसे धमकी देता है कि अगर तुमने मुझे मारा तो मैं तुम्हें नहीं मारूंगा, बल्कि ऐसे लोगों को मारूंगा जो तुम्हें प्यारे होंगे। और वो सिडनी का नाम लेकर वापस चला जाता है। वो जल्दी से जेम्स को कॉल करती है और उसे खबरदार करती है कि सिडनी की जान खतरे में है। अब उसके घर का मंजर दिखाया जाता है जहां पर वो गायबशुदा इंसान आ चुका था। तब तक जेम्स भी घर आ चुका था और एड्रियन उस पर हमला करता है और उसे मार मार कर बेहोश कर देता है। सही वक्त पर सेसिलिया भी वहां पहुंच जाती है, उस पर फायर स्प्रे करती है। फायर स्प्रे से वो नजर आने लगता है और जल्दी से अपनी गन की सारी गोलियां उसके जिस्म के अंदर उतार देती है। सूट खराब हो चुका था और अब वो दिखाई दे रहा था और वो जमीन पर गिरा पड़ा था। जब सेसिलिया उसका मास्क उतारती है, वो एड्रियन नहीं था बल्कि उसका भाई टॉम था। एड्रियन अब भी अपना खेल खेल रहा था। जेम्स को भी अब सेसिलिया पर यकीन हो गया था और जेम्स अपनी एक टीम को एड्रियन के घर भेजता है और एड्रियन उनको अपनी बेसमेंट में बंधा हुआ मिलता है। वो पुलिस वालों को बताता है कि टॉम ने मुझे यहाँ बांध कर रखा था और मेरा सूट उठाकर भाग गया है। जो भी किया टॉम ने किया। अब पुलिस वालों की नज़र में एड्रियन बिल्कुल बेकसूर था और सेसिलिया उस एड्रियन को अच्छी तरह जानती है। उसे अभी भी यही लगता है कि ये सब एड्रियन का प्लान था। वो फोन करके उसे मिलने का कहती है और उसके घर जाती है। एड्रियन कहता है कि मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया है, मेरा तुम्हारे साथ रवैया बहुत ही बुरा रहा, लेकिन अब मैं बदल गया हूँ। मैं सबके लिए बहुत शर्मिंदा हूँ और तुमसे माफ़ी मांगता हूँ। वो उससे कहती है कि अगर तुम चाहते हो कि सब ठीक हो जाए और मैं हमारे बच्चे के साथ तुम्हारे साथ रहूं तो तुम्हें सब कुछ कबूल करना होगा, क्योंकि मैं अपने रिश्ते की शुरुआत झूठ से नहीं करना चाहती।
असल में सेसिलिया ने माइक्रोफोन लगाया हुआ था और उन दोनों के बीच जो भी बात थी वो सारी जेम्स भी सुन रहा था और सेसिलिया चाहती थी कि एड्रियन अपना जुर्म कबूल करे, लेकिन अभी भी वो इनकार कर रहा था। वो कहता है कि वो सब कुछ मैंने नहीं किया बल्कि टॉम ने किया था, मैंने तो कुछ भी नहीं किया। इस पर सेसिलिया रोने लगती है और एड्रियन उसके करीब आकर उसे समझाने लगता है और ऐसी बात कहता है जिसका मतलब सिर्फ सेसिलिया को ही पता था, जिसे सुनकर उसे महसूस होता है कि ये बिल्कुल वैसा ही है, ये कभी नहीं बदल सकता। उसे यकीन आ चुका था कि ये वही दरिंदा है। वॉशरूम के बहाने वो वहां से चली जाती है। वो सूट पहन लेती है, लेकिन ये सब हमें नहीं दिखाया जाता। वो आती है और एड्रियन का गला काट देती है और सीसीटीवी फुटेज में भी यही दिखाया जा रहा था कि उसने अपना गला खुद ही काट दिया है। जब वो वॉशरूम से आती है तो एड्रियन तड़प रहा था। वो उसे देखकर घबरा जाती है और रोते हुए जल्दी से पुलिस को फोन करके बुलाती है। उसके पास बैठकर रोने भी लगती है और फिर अचानक खामोश हो जाती है और उसे देखने लगती है कि ये सेसिलिया का पलट के वार करने का तरीका था। उसने बिल्कुल वैसा ही किया जैसा एड्रियन का अंदाज था। सेसिलिया के चेहरे पर खुशी साफ नजर आ रही थी। वो बाहर आती है और जेम्स हैरान था। वो पूछता है कि क्या हुआ, तो सेसिलिया जवाब देती है कि उसने अपनी जान ले ली है। लोग भी उसी पर यकीन करते हैं जो उन्हें नजर आता है और सीसीटीवी फुटेज में भी वही था। और जेम्स की नज़र बैग में पड़े सूट पर जाती है, लेकिन वो कुछ नहीं कहता। आखिर में सेसिलिया के चेहरे पर खुशी और सुकून दिखाते हुए ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। फ्यू Minutes Movies के दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आप नेक्स्ट कौन सी मूवी देखना चाहते हैं comment सेक्शन में ज़रूर बताएं और हमारी वीडियो को लाइक या फिर डिसलाइक ज़रूर किया करें ताकि हम अपने कंटेंट की असेसमेंट कर सकें। बहुत शुक्रिया।